ये फॉन एक flagship killer हो सकता है मैं हमें बात कर रहा हूँ आईकू नियो 7 Pro की flagship killer के definition ये रहती है कि आपको एक flagship लाइब का प्रोसेसर affordable price मिल जाए और आईकू ने कुछ-कुछ ऐसा किया यहाँ पे पिछले साल का जो flagship था 8 प्लस जैन्वन उसको लिया ये 35,000 रुपीज के excitement में यानि कि 35,000 तो इसका price रखा गया है लेकिन offers discount मिलाके ये फोन आपको और भी कम rate में देखने को मिल सकता है और एक और अच्छी बात करिए कि इसका 12256 भी 38,000 मिलने कर आगए है और उसके बाद उसमें और discount देंगे और उपर से phone के नदर भी सारी वो चीज़े डाल दी है जो हम किसी भी कच्छे phone से expect करते है मतलब की 1 plus German processor चाहिए है UFS 3.1 storage चाहिए है 50 MP का GN5 image sensor OIS के साथ है इसके नदर 120 watt की charging है 5000 mAh की battery है 120 Hz का AMOLED screen आपको देखने को मिल गए है 10 bit panel के साथ तो काफी सारी चीज़े नोने हाँ पर pack कर दिया लेकिन क्या ICO Neo 7 Pro सच में इतना अच्छा हो जाता है मतलब किसमें कोई कमी वागर देखने को नहीं मिलती वेल चलिए इन सब के भार में बात करते हैं कि क्या खूबिया है क्या कमीया है ICO Neo 7 Pro की सबसे पहले बात करने वाल हो उसके डिस्प्ले की देखो डिस्प्ले की ऐसी चीज़ है कि फोन के अंदर आपको क्वालिटी अच्छी देखने को मिलेगी 6.78 इंच का डिस्प्ले है Full HD Plus इसॉलिशन के साथ AMOLED स्क्रीन है HDR 10 Plus को सपोर्ट करता है यह 10-bit का पैनल है 360 Hz के touch sampling rate के साथ आता है DCI-P3 color gamit है और पैनल हमने हर जगे टेस्ट किया ऐसी कोई कमी आपको देखने को नहीं मिलेगी जो एक अच्छे क्वालिटी के डिस्प्ले में सारे चीज़ों होने चाहिए वो है इसके अंदर बस LTPO screen यहाँ से थोड़ी मिसिंग है जो आपको अभी भी premium phones के अंदर देखने को मिलती है जो यहाँ पर महंगे आते है उपर से under display fingerprint scanner बहुत साई तरीके से काम करता है और हाँ यहाँ पर जो haptic feedback के quality है वो भी हाँ पर काफी सी लगीत है और stereo speaker से वो भी काफी loud है किसी को game खिलने या फिर multi media consumption करना है stereo speakers में तो मज़ा आ जाएगा लेकिन भाई बात करें फोन के अंदर processor की देखो processor में तो पता है 8 plus gen 1 है लेकिन बेसिकली इनोल ने एक और चिप डाल ली है जो कुछ selected games के अंदर frame rate को boost कर सकते है यानि कि जो overall जो phone है वो gamers को थोड़ा target करके बनाया जा रहा है और अगर किसी की priority game खिल और under 40,000 में एक ऐस फोन लेना चाहते है इसके अंदर भैतरीन gaming हो सके iqo के इस phone के उपर आप जा सकते है मतलब कि gamers के लिए तो totally phone काफी इची deal हो जाता है इस price segment में इसके साथ ही RAMOS storage में LPDR5 की 8GB RAM 1.8GB storage वो है UFS 3.1 की यहाँ पर ऐसी 12GB RAM में 256GB storage भी आपको देखने का मिलती है और यहाँ पर बात करें तो आपको Android 13 देखने को मिलता है Funtouch OS 13 के साथ out of the box आप Funtouch OS के बार में बात करें तो हाँ, featureage भी है काफी सारे features आपको देखने को मिलते है Customization की चीज़े और यह बिल्कुल वैसे यह जैसा अपने Vivo के phone में देखा होगा और UI भी देखा तो पिछले कुछ समय में काफी जादे इंप्रूव है लेकिन कमी यहाँ पर ही है कि हाँ, कुछ bloatware देखने को मिलते है टोटली क्ली नहीं बूलूगा कि कुछ apps नो ने देथी उसे में bloatware कह सकता हूँ लेकिन यह totally useless app नहीं है निया आप uninstall करना चाहे तो वो कर सकते है और bloatware की situation ऐसी नहीं जैसा हमने दूसरे phone में देखे समय भर भर के useless app देथे कुछ apps ऐसी जिनका अगर आप यूज करना चाहे तो कर भी सकते हैं लेकर uninstallable है बस एक चीज लेकि हाँ पर hot apps, hot games दे रखा है इनों ने जो की recommendations देता है आप्स की वो चीज में हाँ पर disable app कर सकते हैं और bloatware में एक चीज में request लेकि जो built-in browser रहता है वो इहाँ पर notification थो करता है बस अगर notification वाली चीज अगर फोड़ी से अगर कम कर देना यानि की browser हटा दे मेरी नजर में तो बहुत अच्छी चीज है मेरी नजर में देखो ठीक दे रहा है support लेकिन अगर एक flagship level का phone बना रहे थे ना तो यहाँ पर आपको तीन साल देखने को मिलता तो एक अच्छी चीज है हाला कि IQ का track record मैंने देखा है अपडेट्स में लोग काम करते है और जल्दी अपडेट प्रवाइट करने की कोशिक करते है तो यह कुछ अच्छी चीज इनके साथ उम्मीद करते हैं कि दो साल का जो promise के अच्छी तरीक से डिलीवर कर एक अगली चीज होगी 5G की 5G connectivity है इसके अंदर GEO 5G के साथ compatible है VONR की भी टेस्टिंग करी है इसके अंदर हमने और हाँ इस फोन के अंदर VONR capable है 5G network के अंदर calling इससे place हो रही थी और चलिए बात करते हैं की कैमरा की देखो main camera तो 50 में अपिसल का Samsung GN5 image sensor with OIS के साथ images काफी सही ले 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 तक 4K video 4K 60fps में video record करना है वो सही है और image processing main camera की काफी सही है मतलब 35,000 रुपीज के segment में बात करतों काफी solid camera आपको देखने को मल रहा है 8MP का ultra wide और 2MP का useless है अल्टर वाइट से अब कुछ ऐसे photograph ले सकते हैं लेकिन overall camera की बात करें तो main camera काफी अच्छा primary camera 8MP camera मेरे को media कर लगा उसके performance यहाँ पर सही नहीं है 8MP को अटाके 12, 13, 16, 15 MP डाल देते न वह बहतरी चीज़ होती और 2MP का useless sensor रटा दे तो एक perfect सा attack मेरे नजर में हो जाता और हाँ selfie camera भी ठेक है 16MP का selfie camera आपको यहाँ पर देखने को बलता है इसके साथ ही बात करतो फोन यहाँ पर 5000 एमेज की बैटरी के साथ आता है और 120W की charging के साथ आता है भी charger in the box देखा तो charging speed phone के काफी solid है और overall phone देखा तो एक अच्छा battery backup दिन भर में अच्छा provide कर सकता है प्लास्टिक फ्रीम देखने को लती है यह दो color में available है तो एक color में तो easy glass आता हो और यहाँ पर मेरे पास एक wireless color जो basically plastic ही कह सकता हूं या फिर से वीगल लेदर में हापकर कह सकता हो और weight of phone का वो under 200g नोंने रखने की कोहिए और बात कर प्रोसेसर यहाँ पर phone का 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 वो मेरे को मीडियो कर लगा, दूसरी कमी मैं बोलूँगा कि ब्लोट वेर तो चले उन्हों ले दे दिये, लेकिन होट अप्स, होट गेम्स हटादर, जो ब्राउजर की नोटिफिकेशन्स होती, वो अगर गाइब कर देगा, ये तोटली कीन एक्स्पीरियन्स हो सकता है, तो बी ओरनेस, एक फोन उन्होंने ठीक ठाक बना है, लेकिन अगर मैं बात करूँ, प्राइस पॉंड की तो अंडर फॉर्टी थाउजन्स में, जिस प्राइस पॉंड पे आ रहे हैं न, एट प्लस जैन्वान एक ऐसा प्रोसेर जो डिमेंसिटी के प्रोसेसर से भी आपको अच्छी पॉफमेस निकाल कर देदेगा, प्लस आपको यहाँ पर जो वेली फॉर मनी वाला फेक्टर होता है न, वो देखने को मिल रहा है, देखा यहाँ तो फोन यहाँ पर पसंद है और अगर कोई लेने का सोच रहे तो हाँ, यह रिक्रवेंडेट फोन हो सकता है, अगर आपका बजट टाइट और फ्लैक्शिप लेवल के पुफमेस चाहिए, तो एक अच्छा उप्शिन यहाँ पर क्रियेट हो सकता है, यार यह बात होती है, आपको नियर सेवन प्रू की, बाइदावे आप लोग बताई कि आप लोग के फ्लैक्शिप के लिए लगता है कि नहीं लगता, नीचे कमें पर युख को वीडियो देखने की लिंग में आपसलों दू लगता है कि नदर, बाइ!